कहते हैं इश्क में सब कुछ जायज है, लेकिन इश्क जायज है की नहीं, ये कैसे तैव। इन दोहर के सबसे अलिजिबल बाचलर और दिजर्स टाइकून देवरायचन, जी हाँ, उनका नाम खाली में उनकी ओफिस के इंपलोई से जोड़ा जा रहा है, जो की उनसे उम्र मे आधी है, जिसका नाम विधी बता आए जाता है। कि तुझे और उस आतने को अपने पती के आसपाल भी देखना नहीं चाहते है। तो इस साथ जन्मों की जिल्लत हमें बास इस एक जनम में दे दी। तो चली जाए। कैसे उस लड़की के साथ रिस्ता बना है जिसे हर्जून पैयार करता था। तो आप एक काम कीजी मुझे बताइए ये साथा जो क्राइसिस है ये कैसे मैनेज करना है। मेडिया वाले कॉन्फरेंस रूम में बैठे हैं आपका इंटर्व्यू चाहते हैं। ये सब स्कांडल को लेकर तो उन्हें क्या जवाब देना है। डामेज तो कंट्रोल करना होगा ना। और हाँ, इंवेस्टर्स को भी क्या बोलना है। सारे इंवेस्टर्स ने अपना इंवेस्टमेंट फोल्ड पे डाल दिया है। हमारे एफेम चैनल के टैग लाइन को लेकर मजा कुड़ा रहे हैं सब लोग। कह रहे हैं, ना उम्र की सीमा हो नहीं होना चाहिए। ना उम्र की शरम हो बोलना चाहिए। अचाहिए। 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 कहते हैं, इश्क में सब कुछ जायस है। लेकिन इश्क जायस है कि नहीं, यह कैसे तैब। इन दोहर के सबसे ऐलिजिबल बाचलर और बिजनस ताइकून, देवरायचन्द। जी हाँ, उनका नाम हाली में उनकी ओफिस के इंफ्लॉईस से जोडा जा रहा है, जो कि उनसे उम्र में आधी है। जिसका नाम विधी बताया जाता है। माँ, विधी थी और देव सार वाइरल हो गए। अब इन दोनों को भी वाइरल हो गया। इने में यही बढ़ती करा देते हैं। ममा उनको वाइरल ही हुआ है। उनका वीडियो हर जगे फेल किया है। और देखो, अब सब वही लोग देख रहे है। अर्टुन को अपने पेटे की नरे मांता है ना। मता है तुझे? प्यार करता था वो विदी से। इकि मैं तेरे हाथ चोड़ती हूँ, तो चली जाए हासे। तुझे और उस आथनी को अपने पती के आसपाल भी देखना नहीं चाहती। तुझे साथ जन्मों की जिल्लत हमें वास इस एक जनम में दे दी। तो चली जाए। कैसे उस लड़की के साथ रिस्ता बनाए चुट जिसे हर्जून प्यार करता था। केरी पेटी के उमर के वो लड़की। ये आपका परसनल मामला है, देव सर। तो इसमें मैं वैसे भी कुछ बोलनी सकती हूँ तो आप एक काम कीजिए मुझे बताईए ये साथा जो क्राइसिस है ये कैसे मैनेज करना है। मेडिया वाले कॉंफरेंस रूम में बैठे हैं आपका इंटर्व्यू चाहते हैं। ये सब स्कांडल को लेकर तो उन्हें क्या जवाब देना है? डामेज तो कंट्रोल करना होगा ना? और हाँ, इंवेस्टर्स को भी क्या बोलना है? सारे इंवेस्टर्स ने अपना इंवेस्मेंट होल्ड पे डाल दिया है हमारे एफेम चैनल के टैग लाइन को लेकर मजा उड़ा रहे हैं सब लोग कह रहे हैं ना उम्र की सीमा हो नहीं होना चाहिए ना उम्र की शरम को बोलना चाहिए असर मुझे, मुझे रिजाइन करना होगा